नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RKTRADING। तारीख है दोस्तों 17 सितंबर 2020 और यहाँ पे 18 सितंबर 2020 के लिए यानी कि शुक्रवार के लिए, फ्राइडे के लिए 6 स्टॉक्स को इंट्राडे के लिए सेलेक्ट कर लिया दोस्तों। उसके इंट्राडे लेवल बताने से पहले डिस्क्लेमर ध्यान से सुने, कोई भी पर्सनल बाइंग और सेलिंग की सलाह नहीं है। ट्रेड करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह मशवरा जरूर करें, आपके लाभ और नुकसान की जिम्मेदारी चैनल की नहीं होगी। दोस्तों डिस्क्लेमर को ध्यान में रखते हुए शुरू करता हूँ। सबसे पहला स्टॉक आपके सामने लगा हुआ है एच सी एल टेक, है ना। स्टॉक्स का नाम लिख देता हूँ, एच सी एल टेक का चार्ट है। एच सी एल टेक सिलेक्शन का रीजन बेहतर होगा, आप लोग को पता है। देखिए बिल्कुल एक कैंडल छोड़ दें, दो कैंडल छोड़ दें तो पूरा दिन ये कहीं नहीं जा पाया। एच सी एल टेक बिल्कुल रेंज में रह गया, साइडवेज रह गया, इसके वजह से इसका सिलेक्शन किया है। तो कल एच सी एल टेक को हम बाय करेंगे, अगर ये 818 को ऊपर की साइड में ब्रेक करता है तो बाय करेंगे, बाय अबव 818 और स्टॉप लॉस कितने का रहेगा, 811, 811 का। पहला टारगेट 825, 825, सेकेंड टारगेट 832, 832, थर्ड टारगेट 839, 839। और सेल साइड की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल सेल बिलो 798, 798 के नीचे सेल और स्टॉप लॉस 805 का होगा, 805 का। फर्स्ट टारगेट होगा 791, 791, थर्ड सेकेंड टारगेट 784, 784 और थर्ड टारगेट 777, 777 रुपए का। दोस्तों लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन करिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आप कॉल प्राप्त कर सकते हैं लाइव मार्केट में टेलीग्राम चैनल पर। ये पहला स्टॉक था एच सी एल टेक का। बढ़ता हूँ दूसरा स्टॉक्स की तरफ में दोस्तों, और दूसरा स्टॉक्स का नाम है हिंडाल्को। देखिए हिंडाल्को भी सेम कंडीशन में, बस अंतर क्या है ना, हिंडाल्को, ये चार्ट लिख देता हूँ, हिंडाल्को स्टॉक्स है। आ, क्या है अंतर इसमें कि ये डेली के टाइम फ्रेम पर है, हिंडाल्को डेली के टाइम फ्रेम पर अपने लोअर एंड के पास एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, छः दिन, सात दिन लगभग वो उसको टेस्ट कर रहा है हिंडाल्को। अगर ब्रेक करे तो ज़बरदस्त मूवमेंट आएगा। तो बाय करेंगे हिंडाल्को को ऊपर की साइड में, बाय अबव 177, 177 के ऊपर बाय करेंगे। स्टॉप लॉस 175, 175 का लगाएंगे। पहला टारगेट 179, 179 का होगा, सेकंड टारगेट 181, 181 का और थर्ड टारगेट 183, 183 का होगा। सेल साइड की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल 174 को ब्रेक करें तो सेल करेंगे, सेल बिलो 174, 174 के नीचे सेल और स्टॉप लॉस 176, 176 का लगाएंगे। पहला टारगेट होगा 172, 172, सेकेंड टारगेट होगा 170, 170, थर्ड टारगेट 168, 168 रुपए का। दोस्तों शुरू के 5 मिनट ट्रेड को अवॉइड करके चलना है, उसके बाद ही अगर स्टॉक बाइंग या सेलिंग को एग्जीक्यूट करे लेवल तभी ट्रेड करें, अदरवाइज ट्रेड को अवॉइड कर दें। तो ये दूसरा स्टॉक था। बढ़ता हूँ तीसरा स्टॉक्स की तरफ में दोस्तों जल्दी से, और उसका नाम है जील। जील भी सेम एच सी एल टेक वाले कंडीशन पे अप्लाई है, यानी कि रेंज बाउंड है, ना ऊपर जा पाया ना नीचे। स्टॉक्स का नाम जील है।
इस दोनों तरफ में से जिधर भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन होगा उधर ट्रेड करेंगे। बाय अबव 224, 224 के ऊपर बाय करेंगे, स्टॉप लॉस लगा लेंगे इस कंडीशन में 221, 221 का। पहला टारगेट होगा 227, 227, दूसरा टारगेट 230, 230 और तीसरा टारगेट 233, 233 रुपए का। सेल साइड की बात करें, सेल बिलो 219, 219 और स्टॉप लॉस लगा लेंगे ट्रिपल टू का, 222 का। और पहला टारगेट होगा इस कंडीशन में 216, 216, सेकेंड टारगेट होगा 213, 213, थर्ड टारगेट 210, 210 रुपए का। दोस्तों बिना स्टॉप लॉस के कभी भी ट्रेड ना करें और अपनी ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज जरूर करें। तो ये तीसरा स्टॉक्स है जी। बढ़ता हूँ चौथा स्टॉक्स की तरफ में और चौथा स्टॉक्स का नाम है आपके सामने में इंफ्राटेल। देखिए इंफ्राटेल का ये चार्ट है और ये डेली के टाइम फ्रेम पे इंफ्राटेल, आप देख रहे हैं ये बड़ी कैंडल, इसके पास वॉल्यूम भी ठीक था, फिर ये वॉल्यूम भी ठीक आया, वापस वॉल्यूम अच्छा अच्छा आया वॉल्यूम और ये अप गया, लेकिन सारे ख़त्म करके जगह पे आ गया, काफ़ी गड़बड़ हो गया इसका स्कीम है ना। तो अगर इसको ब्रेक करे, वॉल्यूम भी कम हो रहा है आप देखिए है ना, तो गड़बड़ स्कीम है। इसके वजह से इसका यूज़ करेंगे हम लोग इंफ्राटेल को बाय अबव 199, 199 के ऊपर बाय करेंगे और स्टॉप लॉस 197, एक सौ संतानवे का लगाएंगे। पहला टारगेट होगा 201, 201, दूसरा टारगेट 203, 203 और तीसरा टारगेट 205, 205 रुपये का। सेल साइड की बात करते हैं, सेल बिलो 195, एक सौ पंचानवे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 197, एक सौ संतानवे। पहला टारगेट होगा 193, एक सौ तिरानवे, दूसरा टारगेट 191, एक सौ इक्यानवे और तीसरा टारगेट 189, एक सौ नवासी रुपये का। तो दोस्तों ये चौथा स्टॉक है इंफ्राटेल। बढ़ता हूँ पांचवा स्टॉक्स की तरफ में दोस्तों, और पांचवा स्टॉक्स का जो नाम है वो नाम में क्या है, नाम है इन्फोसिस। देखिए 15 मिनट का टाइम फ्रेम है Infosys, Infosys IT sector Infosys 15 minute का टाइम फ्रेम पे देखिए बिल्कुल अब इस पहले इसके पास बड़ा स्पेस था, देख रहे कितना बड़ा स्पेस में ये ट्रेड कर रहा था, अब इसके पास हो गया स्पेस छोटा है ना, स्पेस कम हो गया, तो जिधर भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन यही तो दो कंडीशन होंगे, तो बाय करेंगे इन्फोसिस को ऊपर 1020 के ऊपर, बाय अबव 1020 और स्टॉप लॉस 1012 का 1012 का। पहला टारगेट 1028, 1028, दूसरा टारगेट 1036, 1036 और तीसरा टारगेट 1044, 1044 का। सेल साइड की बात करते हैं, अगर ये नीचे के लेवल 1006 को ब्रेक करेगा तो सेल करेंगे और स्टॉप लॉस लगा लेंगे 1014 यानी 1014 का। पहला टारगेट होगा 998, नौ सौ अंठानवे, सेकेंड टारगेट 991, नौ सौ इक्यानवे और थर्ड टारगेट 984, नौ सौ चौरासी रुपये का। ये पांचवा स्टॉक है। फिर से बता दूं दोस्तों कि लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, फ्री ऑफ कॉस्ट में आप कॉल प्राप्त कर सकते हैं। बढ़ता हूँ छठा और अंतिम स्टॉक्स की तरफ दोस्तों, और उसका नाम है रिलायंस। देखिए ये डेली के टाइम फ्रेम पे रिलायंस खड़ा है, है ना, और अब आप इसका कैंडल देख के लग रहा है बड़ा मूवमेंट होने वाला है रिलायंस में।
स्टॉक्स का नाम यहाँ पे भी है। क्या बड़ा मूवमेंट कि एक कैंडल बना, उसके शेडो में एक दो तीन चार पाँच, पाँच दिनों से ट्रेड कर रहा है बिल्कुल साइडवेज मूवमेंट में। तो ये स्टॉक साइडवेज जल्दी रहता नहीं है, इसके वजह से कुछ खतरा लग रहा है कि बड़ा बड़ा मूवमेंट बन सकता है। किधर होगा उसके लिए दोनों साइड तैयार रहना होगा। बाय अप 2310 और स्टॉप लॉस 2298, दो हज़ार दो सौ अंठानवे रुपये का। पहला टारगेट 2322, 2322, सेकेंड टारगेट 2334, 2334, थर्ड टारगेट 2346, 2346। सेल की बात कर लें, सेल बिलो 2280, 2280 के नीचे सेल और स्टॉप लॉस 2292, 2292 का। पहला टारगेट होगा दोस्तों सेल साइड में 2268, 2268, दूसरा टारगेट 2256, 2256, तीसरा टारगेट 2244, 2244 रुपए का। तो दोस्तों ये छह स्टॉक्स है 18 सितंबर 2020 फ्राइडे के लिए, शुक्रवार के लिए। अगर वीडियो एनालिसिस पसंद आए तो जरूर लाइक कीजिए और फीडबैक देना बिल्कुल ना भूलें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।